का में मंतुज और आप देख़ रहें मैं यूटूब चनल टेक्निकल मंतुज देंए तो फ्रेम्स अगर अभी तक आपने मेरी चनल को सब्सक्राइब किया यहाई तो मेरी चेनल को सब्सक्राइब कर देए और बेर आइकन को प्रेस करके नौडिफिकेसन को ऊन करते हैं तो प्रेंज्ट आज के से वीडियो में बात करने वाले आपने बच्छे का अभी तक बना है या नहीं बना है किया आपने जो फर्म अप्लाइकosion था वह एकसेंट हुआ है और जेक्ट हो चुका है तो चलिए इसको जानने के लिए आपको इस वीडियो के अंतक बने रहना होगा तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे अपने मोबाइल में किसी एक ब्रावजर को आपन कर लेंगे तो चलिए आप मैं गूगल क्रॉम को आपन कर लेंगे आपको करना क्या है तो अभर दिया आधार का जो ऑफिसियल साइट है है आपको शर्च पे क्लिक करना है जैसे आप सर्च पे करते हैं आपके सामने एट जहां पर आपको देखने के लित कि मिल जा रहा है तो आपको इसी वाले link पे click करना है इस वाले link पे आप जैसे ही click करते हैं आपके सामने कुछ इस्तरक interface open हो जाएगा यहाँ पे आपको अपना language को choose कर लेना है जैसे language को choose करते हैं आपके सामने कुछ इस्तरक interface खुल के सामने आ जाता है जहाँ पर आधार का जो official website है वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जा रहा है तो यहाँ पर आपको करना क्या है तो आसा scroll down करके नीचे आना है नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको option दिख रहा है तो आपको करना क्या है आपको इस वाले option पे click करना इस वाले option पे आप जैसे ही click करते हैं आपके सामने कुछ इसतर का interface open हो जाएगा जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको लिखावा दिखरा check enrollment and update status तो यहां पर आपको करना क्या है यहां पर आपको जो आधार center के फिल करने होंगे तो enrollment ID 14 digit का होता है और 14 digit में आपका date of birth, year, time, hour और second यह सब होते हैं तो यह 14 digit को होते हैं तो enrollment ID जो है वो कुल मिलाकर आपको 28 digit का होता है तो यहां पर आपको करना क्या है enrollment ID को फिल करना और उसके बाद यहां पर आपको जो capture code दिया गया है यह capture code को यहां प पर क्लिक कर देना है तो चलिए हम लोग पहले enrollment ID जो 28 digit का होता है उसको फिल करते हैं और उसके बाद आगे के process पर चलते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं मैंने जो enrollment ID था उसको फिल कर दिया और capture code को सही सही से यहां पर फिल कर दिया और आपको करना क्या है यहां पर आपका जो status है वो status आपको यहांपर देखनी के लिए मिल जाएगा तो यहां पर लिखावा दिख करा request accepted stage तो आपका जो request था वो बन चुका है उसके बाद आपको यहां पर लिखावा दिकरा while your आधार is being printed and posted to you please download यह आधार from www.uidi.gov.in तो आप इस site पर जाकर आप यह आधार को download कर सकते हैं तो इस तरह से आप अपने आधार के status को check कर सकते हैं क्या आपका आधार अभी तक बना है या नहीं बना है या आपका आधार accept हुआ है या reject हो गया है तो आसा करते हैं यह वीडियो आपको पूरी तरह समझ में आ गया है अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो पर एक like कर दिजेगा और अगर मेरे चैनल में नहीं आये हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा वीडियो को लाज तक देखने के लिए फ्रेंज थैंक यू